इस गेम का कॉंसेप्ट तो बहुत अच्छा है माँ खुशी की बात है जोटो का गेम सेलेक्ट हुआ है तुम रो क्यों रही हो ये गेम की वज़े से नहीं पुरानी बात यादा गए जब हम कोड से लौट रहे थे उसके माबाप उसे मेरे हाथ में सौकर चले गए उस दिन कृष्णाश्टमी थी पिछले 17 साल से वो अमरीक हमेशा कहता है मुझे इंडियाना है इंडियाना है पर ये किसी न किसी पहाने से उसे वही रोक के रखे हैं आने ही नहीं देते चो हो गया सो हो गया चल्दी आ जाएगा मा क्या बात है सब लोग यहां एक साथ इकटे क्यों खड़ेगो मैं तो सिर्फ इतना सोच रही थी कि मेरे लिए क्या गिफ्ट लेकर आएंगे गिफ्ट लेने की बात मत सोचो ये सोचो कि हमें उसे क्या किफ्ट देनी चाहिए हम क्या गिफ्ट देंगे ये उसकी शादी की बात कर रही है उसके आने से पहले उसके लिए खुबसूरत सी बहु हमें सिलेक करके रखनी चाहिए वो यहाँ पर आ जाए तो उसे चाचा जी की जायदाद स्वाब दू और चिंता से मोगत हो जाओं। आम तोर पर किसी को जायदाद मिलती है तो वो खुश होता है। एक तुम हो तुमें इसे परिशानी हो रही है। अच्छा बताईए ने चाचा जी कब तक आएंगे। यही जानने के लिए तो पंडित जी को यहाँ बुलाया है। यह लड़का भी है कहां अमेरिका में। उसे वही रहने दो। क्यों? क्योंकि इस लड़के की कुंडली में शनी स्पीड ब्रेकर की तरह खड़ा है। साथ में राहू केतु भी हैं और शुक्र पर नो एंट्री का बोर्ड लगा है। इन ग्रहों के दशा ठीक होने तक इस लड़के का फ्लाइट से आना ठीक नहीं। सुना था मेरे का जाने के लिए कुंडली में लिखा होना चाहिए पर महां से आने के लिए भी लिखा होना जरूरी है। सुनिए पंडिची मैं ये सब नहीं जानती। कुछ भी कीजिए पर इस बार मेरा बेटा घर आना ही चाहिए। आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए. विदी का विरोध किया, तो उसके प्राणों पर संकटा सकता है. कर यदे है, मीन के का विरोधा उस本त में परेका का विरोधार के विरोया मैं डार्णी का विरोधार नु να परेका हलुए.े कव tomarने का विरोधाने के विरोधार विरोधार के व्लिए विरोधार है. एई, वेर इस माई डॉटर, वो अंदर है, बेभी, कम ओर, कम ओर, भाराओ बेटी, क्या हुआ, नहीं आई ना, हानी, तुम्हारे बुलाने से नहीं आई, लेकिन मैंने बुलाने तो आ गई, ओ हाँ, वैसे इसकी शादी हो चुकी है, क्यों इतना काफी है, की और प्रसाद दू, जानता हो कौन हूँ मैं, चुनाए कि तुमने इसकी माँ को पटा के, उसके पैसों से चीज फैक्टरी खूली थी, उस चीज से बहुत पैसे कमाए, तुम्हारी बेटी भी तुम्हारे नक्षे कदम पर चलने वाली है, तुमने चीज फैक्टरी बनाई, तो इसने केक फैक्टरी बना ली, और फैक्टरी का पहला केक बन के तयार भी है, लाओ रे, टेक रेडी, टेस करके देखे, बताए कैसा लगा, वेरी बैटी, कमारी बेटी को इससे प्यार हो गया था, लेकिन तुम्हें बता नहीं पा रह अरे अंकल, जरा गारी की चाहिए तेक दिस, तुमारे हनीमून के लिए टैडी की तुरफ से गिफ्ट, तुम्हें हनी हनी मून के लिए गई अंकल, तुम मुझे अच्छे लगे, अंजान लोगों के लिए ये सब घिया, दुसरों के खुशी के लिए मैं कुछ भी कर सकता ह कुंडली दोश बताकर मैंने जूट तो बोल दिया मैं समझ नहीं पा रहा कि जब आपका पूरा परिवार उसका इंडिया नहीं है तो सिर्फ आप ही उसे आने से क्यों रोकना चाहते हैं आपको समझने की ज़रूरत नहीं है आपका काम हो गया आप जाइए घर वालों को उसका इंतजार होगा पर जब तक मैं जिन्दा हूँ वो इंडिया नहीं हैगा ऐसा कैसे हो सकता है? आपने कहा था मेरी शादी इंडिया में ही होगी शादी तो इंडियन से ही होगी, लेकिन वो लड़की अमेरिका में अपने चाचा के घर पर रहती है कल वो तुम्हें देखने के लिए आने वाले हैं, क्यों वासू, तुमने बताया नहीं? मैं बता नहीं वाला था, उससे पहले आपने बता दिया आप चुप रही हैं अंकल, मुझे यह रिष्टा मंजूर नहीं, मैं इंडिया आना चाहता था, तो कहा स्टडी कंप्लीट करो कुंडली का बहाना बना कर मुझे यहां रखकर आप परिशान करना चाहते हो, मुझसे यहां नहीं रहा जाता चाची जी, मुझे वहां आने दो ना तुम्हारी भलाई के लिए बेटा, समझाने का यह कौन सा तरीक है तुम्हारा, उसकी शादी कब करनी मुझे पता है, यह शादी होकर रहेगी, समझा दो उसे बेटा, हाँ मैं समझ गया सेस्पेंज का मतब तो पार्टी होता है न, तो मुझे एइरपूट पर क्यू ले आया हम अभी इंडिया जा रहे है यार, इंडिया जा रहेए? इतना चॉक कर रहा है बाई, तुझे भी तो इंडिया जाना था ना वरोसा नहीं हो रहा है कर लड़की वाले आ रहे ना इसलिए तो हम अभी जा रहे है और तुम्हारे चाचा जो परेशान होंगे वो उसमें वो क्या परेशान होंगे परेशान तो यहां मैं हो रहा हूँ यार अगर कुछ दिन और यहां रहाना तो भूल जाओंगा खुशी क् पता है यहां चीज़ें कीमती हो सकती है लेकिन हमरा इंडिया में लोगों की कीमत होती है यार उन लोगों के बीच रहना और बात करना अच्छा लगता है मुझे कुछ गरबर लग रहा है मैं बच्पन से तेरे साथ हूँ आज तक तेरी कोई भीच्चा पूरी हुई है क्य अरे यार तुफाल तुम्हें बगवाश क्यूं कर रहा है मैंने फैसला कर लिया है हम यह जाएंगे गवाही देने वाला सरदर्द बन गया है भाई, एक बार दुश्मन को छोड़ सकते हैं लेकिन गवाही देने वाली को नहीं छोड़ सकते हैं, उसे काट देना पड़ेगा। और जले गए, अब कहां जाएगा। बेचारे ने आगे जाने के लिए हॉर्म बजाया पर उपर पहुच गया। मनुष्य के अंदर थोड़ा सबर होना चाहिए, अगर उसमें सबर ना हो तो उसकी यह हालत हो जाती है। हाँ भाई भाई, आप जिसे धूंड रहे हैं वो यह चला क्या। यह क्या है, इंडिया जाना था ना, यह तो कहीं से भी इंडिया नहीं लग रहा है। यह इंडिया नहीं है पगले, यह यूरोप है, यहां से कनेक्टिंग फ्लाइट पकड़के इंडिया जाएंगे। लेकिन दोस्त, यहां भी अच्छे अच्छे लोग दिखाई दे रहे हैं ना। और यह रिंग टोन कैसी है, रोने वाली। सही कहा, इरिटेटिंग टोन है, अब पता नहीं इस बच्चे से क्या बात करेगा। क्या हुआ बेटा। यह चोटी देख, इसे देखें यह लगता है, यह हमारे तरह हिंदुस्तानी नहीं है। तुम्हें समझ में नहीं आता है, मैं हिंदी में रो रहा हूँ। वा फ्रे, यह तो हिंदी बोलता है। बेटा, रो क्यों रहे थे। मेरे डैडी खो गए हैं। पांच मिनिट का और दो घंटे हो गए, अभी तक नहीं आए। तुम्हारे डैडी का नाम क्या है। डैडी का नाम डैडी है। तुम्हारे डैडी कैसे दिखते हैं। मेरे डैडी डैडी से से दिखते है। यह कैसी बात कर रहा है तू। एक्सक्यूज मी मुले ओ आप इंडियन है ना मैं समझ गया था आपका बेटा रो रहा है मेरा बेटा कॉन वहाँ एक छोटा बच्छा डैडी डैडी करके रो रहा था सुचा वो आपका बेटा होगा कोई भी बच्छा कहीं भी रोएगा तो जो भी सामने आएगा उसे डैडी एक्स्क्यूंग बटल तो उसके हात में है तो उसका ढ के आपके हमें खान हातने हमें या यह्येस यूओ पाय आप बुरा मत पांनला मेरे बैटे को ऐसे प्रैक्टिकल गेम बहुत अच्छे लगREE होऑग mixer क्यूअ बात नी तुम्हारे चाचा ने इंडिया आने से मना किया था लगता है ये लोग भी उनसे मिल गए है वो कहा है मुझे तुरंद पता चलना चाहिए उसके ऑफिस में जाओ वहां नहीं है तो उसके दोस्तों से जाके पूछो जब तक वो मिलना जाए तब तक कोई और का मत करना सुशीला देवी है कौन सुशीला डेवी है तुकल चेज़ पैकेट अचार के वांग रहे थी वही न थे नो सुशीला कंसी हो तुम आपकी आशिरवाथ से बिल्कुल ठीक हो चाची जी मैं आपको एक बात बताओं पर किसी से कहना मत हाँ, ठीक है, तुम बताओ, मैं इंडिया आ रहा हूँ, तुम आ गए, सुनो, डॉक्टर ने कहीं जाने से मना क्या था न, इसलिए बोल रही हूँ, हाँ, अब डॉक्टर कहां से आ गया, ओ, सिधार्थ की बात कर रही हो, पता है यहां कितनी मुसिवत जलनी पढ़ती है, एक ते रास्ते तो पहुंच गया हूँ, लेकिन फ्लाइट की बज़े से तीन दिन के लिए अटक गया हूँ, अच्छा, उसे पसंद हो या ना हो, उसके लिए लड़की मैं ही पसंद करूँगा, लगता है जाजा जी का दिमाग खराब हो गया, उनकी दूसरी शादी करवा के उनको कहीं दूर भेज़ दो, फिर घर में शांती ही शांती होगी, मुझे तेरे आने का पता नहीं था, फिर भी अचार बनाना शुरू कर दिया, कल जो आ रही है उससे पसंद करेगा, या फिर ऑन देवे ही किसी को पसंद कर लेगा, दूसरे देश के लड़की, ओ, तुमा अपर कोई अच्छी सी लड़की ढूण लो, तो सोच क्या रहे हो, चलो चलके ढूणते हैं, आँटी को बेबी कह रहा है तूँछ लोगों को हल्वा अच्छा लगता है, कुछ लोगों को जले भी अच्छी लगती है, मुझे हल्वा पसंद है, और ये जो भी हो, मुझे प फ्लाइट लेट हो गए, इसलिए आप लोग दुखी हैं, डोंट वरी, हर प्राब्लम का पलविजम में पर्मनेंट सोलूशन है, आपके अंदर पल रही फ्रस्ट्रेशन, टेंशन को एक बलून के अंदर फूक मार के भर दे, तो उस बलून के साथ साथ आपकी सारी पॉइंट नमबर टू, एक्स्क्यूज मी, अब कैसा लग रहा है? उड़ गई, उड़ गई, फूक मारते ही उड़ गई, देखा न, अब आप कितने खुश नसर आने लगे हैं, यही है पलविजम का पावर, पलविजम, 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 प पहले फेरे का वचन था, कि बीवी का साथ कभी नहीं छोड़ूगा, दूसरा वचन था, तेरे जैसे बदमाशों से, लग मार कर बीवी को बचाऊंगा इसी तरह हर फेरे का एक एक वचन होता है ब्लैक बेरी, I explained them about our relationship, your affection, my satisfaction अफेक्शन के बारे में जानता है, satisfaction के बारे में जानता है, लेकिन sorry का मतलब नहीं जानता ऐसा कौन सा बड़ा पाप कर दिया इसने, किस बच्चे की जान लेना चाहता है यह बच्चा-बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा ऐसा होता है तुबारा अगर ऐसी हरिकत की तो दोनों की जान ले लूँगा यह डियालोग मेरा है कुछ भी हो जाया, मैंने सोच लिया उस ब्लैक बेरी को नहीं छोड़ूँगा इट्स माई चैलिज़ मुझे अपनी पसंद की लड़की मिल गई है तुम्हारे पसंद की लड़की, कौन है, कौन है, कौन है, सरा बताना है यह एरपोर्ट पर तो उसको देखा था इन्हीं तीन दिनों में उसको पटाना पड़ेगा और यह मैं करके रहूँगा तीन दिन में लो, इंपॉसिबल यह कोई गेम नहीं है हेलो, अभी मेरे दोसका एक ही रूप देखा है दूसरा रूप देखना बागी है नथिंग इस इंपॉसिबल बिल्कुल सही गातुने मैंने पूरा गेम सेट कर दिया बस मेरा साथ चाहिए तो मैं भी खेलूँगा थोड़ा बड़ा हो जा फिर खेलना अंकल, इस गेम का नाम क्या है अंकल आपरेशन पलवी तो गेम स्टार्ट्स नाव येस यूँओं बिलीव लाइफ में होने वाली सारी प्रॉब्लम्स का सल्यूशन इस पलवीजब मुख में मिल जाए दिखतनी है दिखतनी है तुझे तुमने श्रिया बैठी है मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं उसके पास जो श्रिया बैठी है वही मुसीबत की जड़ा है अगर दुबारा उसने ऐसी गलते की तो जान से मार लूँगा पर वहां तो कोई भी नहीं है ये बात हम लोग जानते लेकिन वह नहीं मानता खुबसूरत फ्रेम बने उसके लिए श्रिया को पीछे जो पीछे जो बोल रहा था तभी श्रिया खाई में गिर के मर गई और ये पादल उसके ख्यालों में खोया हुआ है मेरी पलाविजम बुक के पेज नमर 36 में जो मंत्र लिखाय उसे अपलाई करके उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करती हुआ है रुको रुको दिखता नहीं है क्या लड़की की गुद में बैठ होगी सॉरी श्रिया तुम्हें यहां बैठ सकते हैं एक मिनिट श्रिया इसके य तुम्हें कैसे बता चला? देख एहीं पता चल जाता है देखते पता चल गया? किसी के साथ ऐसा बरताव करना अची बात नहीं है तुमने कभी किसी से प्यार किया है? ऐसावीन कहां नहीं करना ही चाहिए कैसे लगे यह हमारी लफ स्टॉरी शुनी है क्या का? वो? शी इस वेरी गुड नरेटर, यू नो? श्रिया, तुम्हें याद है, जब हम मार्केटिंग कर रहे थे, तब एक पागल आकर मुझसे चिपा गया था, बही कहानी सुना दो इसे कैसे लगे हमारी लव स्टोरी? क्या बात है? पल्लवी मैडम अभी तक नहीं है? तयार हो रही है. ओ, मेक अप कर रहे होंगी. ए, बैक श्रिया के उपर क्यों रखा? ना है श्रिया, खाली सीट पर रखा. ए, दिखानी देता है, यहाँ कोई बैठा हुआ है. अंदे हो गयो है, क्या? स्क्यूज में सुनिये, इस सीट पर कोई बैठा है या यह खाली है? यहाँ श्रिया जी बैठी है. मैंने समझाये तो समझ बनी आया है, जब लड़की ने समझाये तो समझ गया है. स्क्यूज में, इस बच्चे को अपने गोद में बैठाएंगे, तो मैं यहाँ बैठाएंगे. आपको यह सीट खाली दिखाई दे रही है या इस पर कोई लड़की बैठी है? लड़की बैठी है, इसने सब पर जादू कर दिया है क्या? क्या बात है, आज श्रया कहीं दिखाई नहीं दे रही है? वो मेरी गोद में बैठी है. सर, क्या आपको यह सही लग रहा है? वो उसकी गल्फ्रेंड है, सर. कहीं भी बिठाएं, कुछ भी करें. हमें क्या करना, सर? कहीं मैं पागल ना हो जाओ. बगल में सीट खाली पड़ वो देखी, शूटी आँखो वाला. क्यों भाई, देखने में तो चाइनीज लगते हो? आपको ऐसी हरकते करते हुए शर्म नहीं आथी. अब चुक्यों हो? डोन वरी, मैं ऐसे संभाल लूँगी. आप रोमान्स पर कॉंसुन्टेट कीजिए. यह क्या? तुम तो पबलिक म श्रेया. सुनो, पता श्रेया क्या कह रही है? आई लव यू टू कह रही है. अभी श्रेया को कैसा फूल हो रहा है? पता है तुम्हें. मैं कैसे कहूं, क्या आइ लव यू कहने से कैसा फूल होगा? फास गई, फास गई. लगता है चीनी को कहीं और डाइबर्ट करना तुम्हारे पती को भी मार सकता हूं इसको इंगलिश में क्या कहेंगे तु यहां से उठेगा या उठा दू ठीक है उठता हूं जिन्दा रहा तो दुम्हारा कोशिस करेंगा जल्दी जा तेंक्यू रुकिये श्रिया कोने दीजी आओ साँ स्मीट आज उस फ्रॉड़ी का बिठे है क्या ने वहां केक क्यों कट रहा है उसने नहीं कटा श्रिया के हमकरा था श्रशिया कह रही है पहले पल्लवी को खिलाओंगी श्रिया तुम्हें बहुत पसंद करती है थांक्यू श्रेया ने तुम्हें पहला के खिलाए ना, अब तुम मुझे के खिलाओ, हाँ अपने हाथों से खिलाओ आप उसकी प्रॉब्लम को नहीं समझ पाएंगे, उसको नैनो नाम की एक बीमारी है तुम मेरे पास भी डीवीडी है पावर स्टार सलमान खान गांधिवाद ये सब तो सुने थे, ये पल्लाविजम की बारे मैं नहीं जानते जब मेरा आठवा बर्द्डे था, तब मेरे पिताजी मुझे एक बलून की शॉप में लेकर गए थे, तब वो बलून वाला मेरे लिए बलून पुला रहा था पुला रहा था, पुला रहा था, अचानक बलून भट गया, ये बलून भटने और पल्लविजम का क्या तालुख है? पल्लविजम का पहला फॉर्मूला क्या है जाता है? अब भी बता दो एक बलून के फट जाने से हमें दुखी नहीं होना चाहिए, दुनिया में और भी बलून्स है, कोई दूसरा उठा लो पागल वो नहीं है, तुम हो क्या मतलब है तुमारा? वो इडियेट है, पक्का फ्रॉड है, ये मैं प्रूफ कर सकता हूँ बेबी, रूम में वो फ्रॉड अकेला गया था या श्रेया के साथ गया था? श्रेया के साथ ही गया था, ये उसकी फीलिंग है ये बात है, उसके कमरे में CCTV कैमरा है, देखो अर बैचलर की ख्वाश होती है, किसी तरह से six-pack बना ले वेरे श्रेया, धक धक करने लगा, तो मैं भी कर सकता हूँ जलने लगा, सईया बैया चुलना, और कितनी एक्टिंग कर सकता है तू कब तक इंतजार कराओगी श्रेया? श्रेया, जल्दी ना के बाहर आओ ना देख लिया, यह तुम्हें नाटक लग रहा है, अब काम से देखो, कुछ भी होते हो अरे बाप्रे, श्रेया, तुम टावल में भाहर आगी, नहीं नहीं पास मत आना, देखो पलवी मैडम को यह सब अच्छा नहीं लगता पलवी मैडम ने देख लिया, तुब बुरा मान जाएंगी, शादी से पहले यह सब ठीक नहीं है, अरे भाई, हमें भी पता चल गया, मैंने कहा ना, अभी नहीं, श्रेया, सुनो, मेरी बात मानो, सिक्स पैक बने है, उसे बने रहने तो, नहीं, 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 श्रेया, न मैं इंड़ हमेर, खायम जाँ, क्योंत आए, आखला, तो क्यों, वहीं प्रॉमरा नगा लगा के देख था, मैं और देखहाँ क्या, बोलना देखना है, क्या, अपने लूम में जवे आरणा, भैक ब्लक बीुटी को संब रखल..., संक बढ़ किना दो데रो में यह व hoop किले रोक कर रोक किने हम विए सू的是र को इम अखले किन उर्फ्र things यहाँ व्यक फब्र हैं यह इंब कर दोतिफेल्ट इस फेल also acementsichts प्र데 किरेने k constitutional क्रिंदा अथर का फड़ा ड़ आखले कर दो इस टूर में जाने से मना कर रहे है इसलिए मैं भी नहीं जाना चाहता पर क्यों बिचारी श्रिया को सुखाम हो गया है मैंने मना किया था फिर भी इस गदने आइस वोडर पिला दिया उसको अब अकेली नहीं है वो उसके पेट में बच्चा है इसी वजह से वो यहां रहकर आराम करना चाहती है तुम्हें मैं एक बात बताऊं श्रिया ने मुझे अभी अभी कॉल किया था और मुझसे कहा कि किसी भी हाल में आप ये टूर नहीं छोड़ेंगे और आप मेरे साथ जाएंगे मैंने डॉक्टर को फोन कर दिया है उन्होंने दवाईया दे दी है वो आ अंकरेज करने की बाद कर रही थी तो इस ट्रिप में कुछ गलत ना हो इसकी जिम्मेदारी आपकी अच्छे से पकड़ो ना वा प्रिष्णा जी सही मजा था आप भी ले रहे हैं बहुत इंजॉय कर रहा हूं तलवी की महरबानी से लेकिन एक छूट इसी कमी है अगर तू आपको यह बात कहते शरम नहीं आती है यह कह रही है कि श्रिया मर चुकी है तूद परशाद माथ ने बटाती तुम दोरों इस पाहट पर चड़े थे ना चड़े थे और साथ में फोटो निकाल रहे थे तब तुमने श्रिया से क्या कहा था हा थोड़ा उपर जाओ उसके वो मेरा हाथ पकड़ कर उपर आए थी तुम पागल हो रहा है और वो मर चुकी है मतलब मेरी श्रेया अब नहीं है क्या कमाल की एक्टिन कर रहा है वो हां कृष्णा तुम सब कुछ भूल कर आज से एक नरी जिंदगी के शुरात करो मेरे दो अभी तुम्हारी उम्र ही क्या ह जाओ बचाओ क्रिष्णा प्रसाद कहां हो क्रिष्णा प्रसाद तो तुम यहां हो क्या कर रहे हो अपनी श्रेया की यादों को हवा में उड़ा रहे हो ना मैंने तुमसे जो जूट बोला था उसे हवा में उड़ाना चाहता हूं क्या तुमने मुझसे जूट बोला हां ब अहां पल्लवी ये बात कहते हुए शर्म नहीं आती मेरे नजदीक आने के लिए तुमने मेरे पल्लविजम को में स्यूज किया अब पल्लवी मैंने कुछ गलत नहीं किया है अब एक शब्द भी नहीं कृष्णा कृष्णा मेरे दोस्ट इसकी बात वर विश्वास मत करना हूं तुम्हारी श्रया अभी भी जिन्दा है सुवे सुवे मैंने उसे सरकारी होस्पिटल में भरती कराया है उसे जुड़ूवा बच्चे हुए हैं वो बहुत सुंदर हैं वो दोनों श्रया की बात बिलकुल नही सब कुछ पता चल गया क्या बस दो मिनिट पहले शट आप एक बात याद रखो आज से मैं तुम्हें नहीं जानती आइंदा मुझे अपनी शकल भी मत दिखा रहा हूं मैं अपने दिल से ही नहीं बल्के तुम्हें अपनी यादों से भी निकाल दूँगी वो बहुत अच्छा इंसान है उसके बारे में कुछ तो सोचो मेरे सामने उसका नाम भी मत लेना अए पल्लवी लगता है मैं ज्यादा पीली इसलिए मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है नहीं नहीं मैं तो होश में हूँ यह क्या तुम्हारा पल्लविजम का नाटा का मैं तुम्हें सच्छे मन से प्यार करता हूँ और तुम मुझसे नफरत कर दियो सब तुम्हें पागल समझते हैं पता है तुम्हें कौन-कौन पागल समझता है चुन सकते हो तो सुनो यह तुम्हारी सारी फ्रेंड्स मैं ही अगर कोई तुम्हारे पढले विजूम को समझ सकता है तो वो सिर्फ मैं हूँ और कोई नहीं समझता आज मैं अपने आपको बुलाने के लिए श्राप पिकर रहा हूँ तुम्हें लगता है कि मैंने शूट बोला तुम क्या जानों एक लड़की को पाने के लिए लड़के को क्या क्या करना पड़ता है अब मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ तुम उसका जवाब देना आजिस सुनिये, मैं आपसे प्यार करता हूँ और आपसे शादी करना चाहता हूँ अगर ऐसे पूछता तो आप क्या जवाब देती चली जल्दी बताइए, मैं इंदिजार कर रहा हूँ क्या जवाब देती चला तावारा, यही कहती न इसलिए मुझे श्रेया के नाम का नाटक करना पड़ा, ताकि आपसे दोस्ती हो, आपके नजदीक आ सकूँ इसी जूट के वज़े से, मुझे तुम्हारा साथ मिल सका, बात कहीं से भी शुरू हुई हो, लेकिन अब मैं तुम्हें दिल से प्यार करने लगाँ इतना अच्छे से बात कर रहा हूं और तु बीच में शराब पिला रहा है, और पल्ले विजम में प्यार के बारे में क्या लिखा है, इसकी बारे में नहीं लिखा है, तो अब लिख दो, नेक्स जनरेशन के काम आएगा, है तुनों, एक काम करते हैं, हम तुनों मिलकर प्यार के बारे में कुछ अच्छा लेख से, मैं तुमसे प्यार करता हूं, लाँ पिला रहे हैं, ये ले पकड़, पीले और बोलता जा, तुम तुम्तु मेरी हो नहीं सकती, तो इसे तो दूर मत करो, मैं तुम्हारी हूं, इसलिए मना कर रहे हूं, क्या कहाँ, पूरी मत किजे ये शादी सही वक्त पर उससे ही होगी वो अमेरिका में रहता है लेकिन वो मना नहीं करेगा मैं आपसे वाधा करता हूँ जब आपने कह दिया तो मुझे कोई चिंता नहीं मोहूर्द का वक्त हो गया है मंगनी की राज में पूरी कर ली जाए हालो हाई चेस्ट गेटिंगे इंटु दे केर पहुंस दें पूर्णा फाल्णा करता हूँ बाई सुनिए भाई साम, अब आय रूट जा रहे हैं, मैं वाश्रूम से होकर आता हूँ, फिर साथ चले हैं पता नहीं कहां रह गया, चद्धी बता कहां है, कहां है वो पैसे तो दो, आरे मैंने अपना खाम कर दिया, पैसे दो हज्जावरना मरेगा जय हिंद अरे क्या कर रहे हो, ये पासपोर्ट क्यों फाड़ हो, अरे अब अपने देश में आ गया हूँ, और फिर कभी बाहर नहीं जाओंगा, इसे लिए ये क्या कर रहे हो, अरे कर दो, कर दूल कर लग गो, कर दो, ये कर दंग ये क्याक कर दो ये रो पियो अब मुझे बताओ आखिर वहाँ पर हुआ क्या था एयरपोर्ट के पब्लिक टाइलेट में मडर हुआ था क्या गाँ ये बात तुम्हें वहीं बतानी चाहिए थी बता सकता था लेकिन तब मुझे एक बात का डर था वहाँ मेरा बेटा भी था देखो कैसी खेल रहा है अगर कहीं मुझे कुछ हो जाता तो मेरी बात सुनो टेंशन मतलो टाइलेट में जो हुआ उसे सिर्फ तुमने देखा था उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं तो बस अब उस बात को भूल जाओ अच्छा ये बताओ तुम्हें जाना का है चित्तोर चित्तोर वो तो मेरे रास्ते में ही पड़ेगा एक काम करो तुम मेरे साच रो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा ठीक है इसका मतलब ये हुआ कि आप ससुर जी के घर जाने के लिए तयार हो गये मैं ससुर जी के घर पे घर जमाई बनने नहीं जा रहा हूँ अपने बेटे की खुशी के लिए जा रहा हूँ क्या मैं तुम्हारी पूरी कहानी जान सकता हूँ अरे इसमें समझनी जैसी क्या बात है इन्हें एक लड़की से प्यार हो गया था हाँ तिरूपती के पहाड़ों पर वो अपनी फ्रेंड्स के साथ हाई थी फर्स्ट लोक में ही हम दोनों में प्यार हो गया और घर वाले शादी के लिए नहीं वाने है ना हाँ क्योंकि मैं आनाथ हूँ प्यार हो गया शादी कर लिए हैप़ी फैमली फिर बच्चा भी हो गया उसके बाद अचानक एक्सिडेंट एमाराइए कई सालों बाद मेरी पतनी ने अपने घरवालों से बात किया और पता है उसने क्या कहा मेरे पती का क्यार रखना उसका परिवार मेरे परिवार का अंजज़ार कर रहा था यह उसी परिवार के साथ बढ़ा हो यह उसकी आखरी इच्छा दी यानि तुम्हें वहाँ जाकर अपने ससुराल का सब लोगों को कन्विंस करना है इसकी जरूवत नहीं है सासु माने यह सब पहले ही कर लिया है वो सब लोग इसका इंसज़ार कर रहा है इससे उस परिवार का हिस्सा बना दू तो मेरा काम खतम मुझे तुमारी किसमत से जलन हो रही है खेल खेल में तुमने कैसे अपने परिवार को मिलवा दिया मेरा खेल शुरू तो हो गया है बस परिवार को मिलवाना बाकी है अरे वाँ मेरी तरह आपकी कहानी भी इंट्रेस्टिंग है बहुत इंट्रेस्टिंग है पर हम लोग पहुंचेंगे कभा अरो अरो जाने ने पाए उबग तरह खरो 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 संसर झाल संसर प्वार्भण संसर संसर किखि औरी तेसे अगे औरे कि अगे हुआलीं हुआजः कि बधर कि अपूरी। aura हुआंदर Southern अब हुआटे जयाा है अप्थूर जयाँ अप्ड़बगें ौब जयाarta अपे आदे आप जरो, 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 जरो जरो, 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 जर तुम यहां समभालो. क्या फाल तुबात कर रहा है? घर पे इतनी बड़ी प्रॉबलम है, उसे छोड़ के तु इसकी प्रॉबलम की बात कर रहा है? अपनी प्रॉबलम को छोड़. दूसरों की प्रॉबलम सौल करने में सैटिस्फेक्शन मिलता है. लेकिन तू यह नहीं समझेगा, रख तेरे काम आएगा अंकल, आपने कहा था डैडी डॉक्टर अंकल से मिलने गए है लेकिन वो भी तक आए क्यों नहीं अरे हां, मैं एक बात कहने तो भूली गया डैडी ने एक गेम खिलने को कहा है कौन सा गेम? कौन सा गेम कहा था, हां, हम सबको नाना जी के घर जाना है न तो डैडी फरस्ट आएंगे, कि हम फरस्ट आएंगे, यही गेम है यह गेम तो बहुत अच्छा है अंकल, इस गेम को तो मैं यह जीतूँगा तो शुरू किया जाए भाई यह तो कार्चे आएं एए, तेरे नाना जी का कह रहा है ये लो अरे रुकिये, आप क्यों देर हो जमाई जी? यह खालिया दे देगा, चलो दो आपने किरिपन वा ये तिरे नाना जी है सुनिये आपका गेटप तो बड़ा कमाल का है ये धोती कुर्ता, ये मूछें, ये कुलापुरी चपल वाह, क्या बात है अंडर्वेयर हाप पेंड टाइब भी पेहनते हैं सुरी जी, मैं बताना भूली गया एक्चली, मैं आपका दामाद नहीं हूँ एक वो दिन था जब मैंने अपनी बेटी से कहा था कि तुम मेरे दामाद नहीं हो आज आई बात तुम अससे कह रहा हो ऐसा नहीं है, मैं सच कह रहा हूँ मैं आपका दामाद नहीं हूँ आप इनके दामाद नहीं तो ये इनका नादी कैसे? ये इनका नादी जरूर है, लेकिन मैं इनका दामाद नहीं हूँ शांत हो जाएए, कुछ दिन घुल मिल जाएए, फिर ये सब बाते कीजिए अभी अभी तो आप आये हूँ, और आते ही मजाग शुरू कर दिया आप अंदर चलिए, सब लोग आपका इंतिजार कर रहे हैं आएए, ये सब बातें बात में करेंगे सुनिए, मेरी बात तो सुनिए कुछ गड़बड है क्या? नहीं, नहीं, कुछ गड़बड नहीं दामाची माची, आप बैठी, क्या हुआ है इनको? अब क्या बताओ, हाट का आपरेशन हुआ है ये आपरेशन बहुत पहले हो जाना चाहिए था लेकिन ये कहती थी कि पहले अपने नाती का मूद देखूंगी लेकिन फिर इन्हें डॉक्टर ने समझाया कि नाती के आने तेक जिन्दा रहना है तो आपरेशन करवाना पड़ेगा मेरी बेटी घर छोड़कर चली गई इसी वज़े से इनकी तव्यत खराब हो गई तब इसे इसे वो दुख खाय जा रहा है अब इसका दुख तो यही दूर कर सकता है ये बच्चा आसे हैं हमारे साथ ही रहगा अरे सुनो कुछ खाने पिने का इंतिजाम करो मेरी बेटी ने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पताया आज जब सामने देख रहे हुँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी बेटी ने तुम्हारे बहुत कम तारीफ की पहली बार देखते ही, किसी इंसान को आप कैसे पहचान सकती है तुमने आते ही मुझे मा कहके बुलाया, इतना ही काफी है हमारी इच्छा थी तुम हमारे साथ रहो, पर तुम दूर रहे लेकिन आज से, इस परिवार के, सबसे महत वो पुर्ण सादस्या, तुम हो लाइफ का क्या होगा? कुछ समझ में नहीं आ रहा है छोटू ये सब मुझे तुम्हारा डैडी समझ रहे हैं, पर मैं ये कैसे समझाओं कि मैं वो नहीं हूँ क्या कहा डैडी? क्या कहा तुने? डैडी कहा इतरा? डैडी क्यों बोला मुझे? गेम के लिए ये लोग नहीं जानते कि मेरे डैडी कौन है, आपको ये डैडी समझ रहे हैं इसलिए डैडी के आने तक आप ही डैडी गेम डैडी, गेम अच्छा है ना? गेम डैडी देख बेटा, यहाँ पर कितने कैरेक्टर है ये भी नहीं पता प्रियाद, तुम्हारे जीजाजी आ गए जीजाजी आ गए, चल अब तो उड़ जा जीजाजी को खुश करने की पूरी कोशिश करूँगी समझा कर याद, उनकी हालत देकर मुझे यहाँ रुकना पड़ा तु कभी नहीं बदलेगा, कम से कम फोन करके अपनी मा से दो बात कर ले सुनो, तुम्हारे चाचा ने तुम्हारा रिष्टा तै कर दिया है, मंगनी की डेट भी आ गई है ठीक है, अगर मूरत का दिन तै हो गया, तो क्या हो गया, मैं आकर बदलवा दूँगा ये बता, तु इंडिया पहुँचा के नहीं? पहुच तो गया हूँ, पर घर आने में थोड़ा टाइम लगेगा क्यों बेटा? शुब काम करने जा रहे न, तो मंदिर में दर्शन के लिए आया हूँ अभी कौन से मंदिन में हो? नया मंदिर है, सत्यनारायन स्वामी, मेरे फेवरिट भगवान है और हमेशा उसकी रक्षा कीजिए सुनो बेटा, जरा घंटी बजाओ ना घंटी बजाओ? एक मिनट जे बगवान, जे बगवान अब सुनाई दे रही है? प्रभू घंटी के वास सुन ली, अब ये मत कहना प्रसाद दो अरे ये क्या है? फोन पे बात करते से मैं घंटी बजा रहे हैं? साइंस, घंटी साइंस साइंस है ये है, इसे समझाइए जब हम फोन पे बात करते हैं, तो मेगनेटिक वेव्स निकलती हैं, जो कान से शुरू होती है और नाग से गुसरती हुई, हार्ड तक पहुंचती है और उस से बचने के लिए घंटी बजानी पड़ती है ये ही साइंस, इन मैगनेटिक वेव्स को गंटी बजा कर नस्ट किया जाता है बेख बाई, सिनेमा में जब एक आत्मी दूसरे को टकर मारता है तो एक गिर जाता है कि नहीं और एक गिर जाता है तो दूसरा खड़ा रहता है इसी को तो science कहते हैं आप तो समझ में आ गया ना अच्छी तरह समझ गया वो क्या है लेकिन यह science क्या है यह सब कुछ तू नहीं समझेगा जाकर गिन घर में फोन की घंटी कितनी बर बस्ती है हा यह मेरी बड़ी बहन है रानी बिर्यानी बहुत अच्छी बनाती है काविले दारीफ मेरी बीवी है इसके हाथ की बिर्यानी खाओगे तो मूटे हो जाओगे यह मेरी चोटी बहन है सबसी कमाल की बनाती है लेकिन मिर्ची जादा डालती है यह मेरे भाई की बतनी है जैसे आप लोग प्रशानती को शांती शांती कहते थे ना, वैसे ही मैं उसको प्रसु प्रसु कहता था बच गए, ये मेरी दूसरी बेटी प्रिया है आई प्रिया, आपकी बेटी बहुत खुश लग रही है, अपने जीजा से शर्मा रही है प्रिया तुम शर्माओ मत मैं एक डिम ओपन मैंड़ हूँ क्या बताय था इसके बारे में क्या यह हमेशा इसी तरह से शर्माती है आप क्या बताओ प्रिया मा जो बन गई है मा कैसे बन गई मेरी बेटी शादी से पहले ही मा बन गई है बड़ी अजीव फैमिली है इसके रंग ढंग मुझे समझ में नहीं आ रहे है वैसे यह सब बात है आप मुझे क्यों बता रहे है सिर्फ भाईया को ही नहीं जब से ए बात हमें पता चली है हम सब लोग भी इस बात से बहुत खूश है पाली एसी बात के लिए फैमिली मेंबर्स इसे सपोर्ट क्यों कर रहे है प्रिया के मा बनने के लिए सिर्फ आपकी हां के जरूरत है ओ ओ ये मा बनेगी शादी से पहले मेरे हां कहने से मैं क्यों हां कहूँ मैं इसे यहां लेकर आया, ताकि यह अपने परिवार से मिल सके बहुत खुशी हुई, खाने के बाद पहला शादी का इंविटेशन दामाज जी को ही देना हमारी प्यारी बेटी सभागिवती प्रिया, ओ, प्रिया की शादी है इस लड़की को अपनी आँखों पर बिलकुल कंट्रोल नहीं है, पता नहीं क्या होगा कुमारी प्रिया, और श्रीमान डॉक्टर रजय कुमार, बी-ए, एम-ए, एम-फिल, पी-एच-डी, अरे वा, वेडिंग कार्ड की वैल्यू के लिए पढ़ाई की थी क्या आप लोग ऐसे चुप क्यों हो गए, मैंने कुछ गलत पढ़ दिया गया इसकी जिंदगी में दुश्मन बहुत होंगे दुश्मन? अरे जमाई जी, आप अपने ही डिग्री को वेडिंग कार्ड की वैलू के लिए बता रहे हैं, इसलिए ससुर्ज ऐसा कह रहे है जी, डॉक्टर अजय कुमार, पढ़ लिया मैंने, मेरी शादी है गुड, वेरी गुड, बैट, वेरी बैट तुमने आज तक जो कुछ भी किया है, उसके लिए हमने गुड, वेरी गुड कहके तुम्हें इंकरिच किया है लेकिन तुम हमें इस तरह डिसकरिच क्यों कर रही हो मंगनी भी तै हो चुकी है, लेकिन तुम ये समझने को तयारी नहीं ये शादी मुझे मन्जूर नहीं है, पल्लविजम के पॉइंट नंबर 47 में लिखा है चुप हो जाओ, अब मेरी बात घौर से सुनो, मैंने ये रिष्टा पक्का कर दिया है अमेरिका में सर्विस करने वाला कृष्ण प्रसाद ही इस घर का दामाद बनेगा क्या नाम बताया? क्रिष्णा प्रसाद क्रिष्णा प्रसाद, मुझे ये नाम पसंद है, आप ये शादी तै कर दीजे नाम पसंद है? मुझे तो कुछ गडबर लगती है पल्लविजम में ऐसे भी पॉइंट होंगे, शायद इसलिए रुको मैं आ रहा हूँ समझ गई, उनकी होने वाली पत्ती होंगे, क्या, क्या कहाँ? लादे, किसी का भी फोन ऐसे उठा देंगा, मैंनसलेस फैलो, किट आउट हलो, कौन थी वो? कहूंगा पागलती तो मानोगी, नहीं मानूंगी तो फिर बताने से क्या फाइदा, पर वो तो कुछ औरी कह रही थी, इसी बात से समझ जाओ, वो पागल थी, पता है, तुम्हारे चाचा जी ने तुम्हारा रिष्टा तेह कर दिया, बताया था, लड़की का नाम है पललवी, पललवी, वो तो तुम ही हो ना, जीजा जी ब मार खानी के आदट डाल, अकल का दुष्मन, अरे, मैंने प्रिया को नाराज कर दिया, नाराज के पड़िया, अब तुम मनाना पड़ेगा, यह क्या प्रिया, मैंने जरा सा डाट क्या दिया तुम तो रोने लगी, मान जाओ प्रिया, अरे बाप्रे, इसकी कमर तो बहुत सुरत है, अब क्या करूं, मनाना तो पड़ेगा, प्रिया, इसे भी पलटना था, क्यों जीजा जी, यही सोच रहे है, कि कहां टच करने से, मैं मान जाओंगी, मैं बताओ, कहां चुना है, कहां चुना है, लड़की को मनाने के लिए, यहां टच करना चाहिए, और उंगली स इसारी, यहां ऐसे करना चाहिए, उसे उखसाने के लिए, कमर को पड़ना चाहिए, और उसे मनाने के लिए, आपका असली दामाद, अभी को मा में है, आप यह लेटर पढ़ने के बाद मुझे फोन करेंगे, तो सारी चीज़ें में आपको अच्छे से समझा दूगा, सौरी छोटू मैं गेम बीच में छोड़ कर जा रहा हूं क्योंकि अगर मैं यहां रहा तो प्रॉब्लम हो जाएगी लेकिन तुम्हारा यहां रहना तुम्हारी लाइफ के लिए अच्छा है चाची जी मैं घराने के लिए निकल गया हूं चिंता मत कीजिए बाई क्यों बाई रिल्व स्टेशन का है प्र गया अम्हार्व काभी लेकिन ुम्हार येकिन तुम्हार्व मेरा देश, मेरा घर बड़ी शान से ये बाते करता है न, तो घर क्यों नहीं गया, अभी तक यहां क्या कर रहा है, क्या सोच रहा है, मुझे कैसे पता है, मेरा एक आदमी तेरे घर में है, वो घर से निकल चुका है, जब तुमने इस देश के एरपोर्ट पे कदम रखा था, उसी समय तुम मरने ब उसके बाद हमने तुझे गाड़ी में मारने की कोशिश किया, तुझे मारने के लिए मैंने अपना घर अपनी पतनी तक बो छोड़ दिया, अब तु मेरे हाथों नहीं बचेगा काड़ कर दो इसे जहन से मार दूँगा, कौन हो तुम लोग? कुझे! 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 कौन हो तुम लोग इतने सालों से तुम्हारी वज़े से मैं अपने देश में नहीं आ रहा था बताओ हाई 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 क्या है तुम्ड़ा उसे जल्दी क्या है तुम्ने उसे बकर लिया ना कहा है वो खत्म कर लिया ना उसे वो हमारे हाथों से बचके निकल गया भाई तुम्ने कहा था उसका सरकाट कर लाँगा तो फिर वो बच कैसे गया हाई शर्माती है ये कहते हुए कि दोनों की रगों में एक ही खून बह रहा है सत्रा साल से सत्रा साल से हर पल उसकी मौत का इंतजार कर रहा हूं अगर तुमसे नहीं हो सकता है तो बतातो मैं खुद उसे अपने हाथों से मारूंगा एक मौका और दे दिजिए या तो उसके मौत की खबर आएगी या मेरी मौत की उसके पहले मूने दिखाऊंगा हलो क्या हूँ अबिटा घर आने वाला था अभी तक आया क्यों नहीं इंडिया तो आराम से पहुँच गया लेकिन घर आने में इतनी परिशानी होगी मैने कभी सोचा नहीं था जल्दी आऊंगा एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूँगा कि हर भारतिय स्वस्थ और चुष्ट रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ति को नुकसान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकू से दूर रहें मैं रहता हूँ, आपको भी रहना चाहिए आईए तंबाकू के सामने दीबार बन कर खड़े हो जब आप अच्छी बैटिंग कर रहे हो, तब रनाउट होना बहुत बुरा होता है ऐसा आपकी या आपके पार्टनर की गलती से हो सकता है अगर आप धूम्रपान करते हैं या आपके आसपास कोई धूम्रपान करता है तो वह आपको नुक्सान पहुचाता है समझदार बने, तंबाकू से रनाउट होने से बचे स्लिप्स में खड़े रहते समय, मैं ध्यान रखता था कि मुझसे कोई कैच न चूटे क्योंकि इसकी कीमत मेरी टीम को पूरे मैच से चुकाने पड़ सकती थी आपको भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सिग्रेट बीडी या तंबाकू के सेवन की कीमत आपका जीवन हो सकता है समझदार बने तंबाकू से दूर रहे खैनी गुटका तंबाकू पान पान मसाला हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है इनका सेवन मू के कैंसर का प्रमुक कारण है इस मरीज को जीव का कैंसर है और हमें इसका ध्वनी यंत्र निकालना पड़ा अब सब भगवान के उपर है रेखा की जीव और निचला जबड़ा हमें निकालना पड़ा तंबाकू परिवारों को उजार देता है तुमने कहा था उसका सरकाट कर लाऊंगा तो फिर वो बच कैसे गया सत्रा साल से हर पल उसकी मौत का इंतसार कर रहा हूं कि अपर निकालना प्राइब रहा हमें कि अभान के बचलना प्राइब प्राइब रहा हमें ले लो बिटा अंटी जी बाहर के लोग इस घर के बारे में अजीब सी बातें कर रहे थे अजीब सी बातें? अहाँ, इसी घर के बारे में क्या क्या रहे थे? किसी से दुश्मनी चल रही है, किसी को मारने की बात कर रहे थे आपको कुछ पता है? ये सब बाते छोड़ो बेटा, वक्त आने पर सब पता चल जाएगा सुनिये जी, एक बात बताएंगे क्या पूछने? हमारे परिवार के साथ किसी की दुश्मनी है क्या? तुम्हें क्या करना? जाए कुछ भी हो, अपना काम करो अन्दों की तरग उसे चले आ रहे हो, आखिर कौन हो तुम? अन्दा मैं हूँ या तुम हो, मैं कहीं भी जाओ तुम्हें उससे क्या मतलब? पता नहीं कौन है ये? क्रिश्ना, ए क्रिश्ना, मुझे नहीं पता ये यहाँ पर कैसे पहुँच गया? अरे बाप में बाप, कितनी कर्मी है यहाँ, अरे बाँ आगे मेना छोट उस्ताज अंकल आप यहाँ तक पहुच गये लेकिन डैडी नहीं आए डैडी रेडी, एक मिनुट भी मेरे भीना नहीं रह पाता, बच्पन से ही ऐसा है, चलो, नाश्ता करते हैं चलो, चलो, मेरे दोस्त, यह बंगला देखते ही मैं समझ गया था कि तुम वहां क्यू नहीं आए, यहां क्यू रुके हो, मैंने फैसला किया है कि मैं भी यही रुकूँगा, क्यू ठीक है ना, तामाच जी, यह कौन है, हम दोनों लंगोटिया यार है, लंगोटिया यार, इसने दो काहता अनाथ है, ओहू, ऐसा काहता क्या, हाँ जरूर काहोगा, अनाथ है, जिसका कोई नहीं होता उसे अनाथ ही कहते हैं मेरे भाई, यह बात है, हाँ, देखे, यह भी मेरी तरह फ्लाटफॉम पर ही रहता था, मैं राइट साइड में रहता था, यह लेभ्ट त्लामों सपआओ, बना के रखना मैं अभी आता हूं ठीक है बिटा मैंने कह दिया मैं कहीं नहीं جायोंगा मैं तुम्हारे साथ यहीं रहूंगा तू कबसे कहे जा रहा है कि यहीं रहूंगा यहीं रहूंगा, इस घर को देखकर सब समझ में आ गया मेरे भाई, तुझको रहना है तो तु यहारा, मैं तो अभी निकल रहा हूँ अरे रुखो तो साही, हम दोनों का इस दुनिया में कोई भी नहीं है, यही बात तुने अंदर कही दिना जो बते हुई उसे भूल जा, क्या कोई जिन्दा इंसान कब्रिस्तान में रह सकते हैं, इससे पहले कि कोई मुसीवत है, मैं जाके अपना सामाल लेके आता हूँ यह क्या है? लेटर यह लेटर मैंने सच्चा ही जानने से पहले लिखा था प्रेम पत्र है प्रेम पत्र मुझे लगता है आपकी बिटव के लिखाओगा बिटी के लिखे प्रेम पत्र को मैं पढ़ू यह अच्छी बात नहीं है लो तुम पढ़गो बेटा पढ़िया यह मेरी बेहन के लिये प्यार का लेटर है मैं नही पढ़ूंगा इसकी शराफत देखि जी जाजी मुझे क्यों देदिया और मैं कैसे पढ़ा हूँ पढ़ी है यह तो हिंदी में लिखी है और मुझे हिंदी आती नहीं है तुम तो पढ़ी लिखी हो हना प्रिया दस्वी क्लास टेक एक दस्में लो तुम पढ़ो इसमें तो बड़ी सीरियस बात लगी यह लगताई रही नहीं आता है जल्दी पढ़ो डी ए ए इ ए आर पी आर आई य वाई ए डाइपे डिया अः मलेरिया और डाइडिया तो सुना था यह डाइपीरिया क्या है डियर प्रिया यह यह पढ़ नाना जी मुझे पढ़ना आता है मैं पढ़ू इसका भी अभी बोलना सुरूरी ठक्चा छोटे बच्ची इसब नहीं पढ़ते समझ गए सुनिये ससर जी मैं पढ़ू तुमने लिखा है तुम ही पढ़कर सुनाओगे अच्छा लगेगा शिवा आनेही वाला होगा वही पढ़कर सुनाएगा शिवा आ रहा है वो कौन है पर ये तो बताए शिवा कौन है अरे शिवा मेरी साली का पती है बहुत बढ़ा लिखा है ब हालो, पल्लवी पोल रही हूं, यहां पर बोल हो रही हूं, इसलिए तुम्हारे घर आ रही हूं, ठीक है, येस, कृष्ण प्रसाद से तुम्हें इशाधी करने वाली हो, लेकिन तुम को, वो मेरा दुश्मन है, चाल गाड़ी में, चाल, जाल दो इसे, ले जाओ, तुम इस का टेंशन मतलो, हम बाहर बैट का ठंडे दिमाग से सूच, चलो भाई बाहर ही चलते हैं, यहां बहुत टेंशन है, तुम लोग हो कॉन, और मुझे के लिए तुम्हारा होने वाला पती, उसे यहां बुलाने के लिए तुझे यहां लेका राएं, और ये कौन है, ये मेरी पोडनिक, रेठी का होने वाला पती है. दामात जी आप छुप रहे सासुर जी नने वाला पती है, मैं हंदल करता..." तुम मुझे हेंदल करो 되고? आपका दमाद बहुत पढ़ा है इसलिए लड़की को सब कुछ इंगलिश में समझा रहा है तुझे पता है इंगलिश में बैक का मतलब त्या होता है अरे नहीं पता तु मत बता ना अब क्या करेगा ये अरे चुप हो जा तु दिमाग बत लगा जब तक वो मिल नहीं जाता तुम यहां आराम से रह सकती हो तुम्हें कोई तकलिफ नहीं होगी अंदर चलो इसने कुछ उल्टा-सल्टा किया तो मैं संभाल लोंगा सासुर जी यही कहानी लेकिन वो लोग तुम्हें मारना क्यों चाहते हैं यही तो मेरी समझ मनी आ रहा है और कोई कुछ बताने को भी तेयार नहीं है किसी और से क्यों नहीं पूछते तुम्हारी वो किसे वही सुन उसे पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ प्रिया प्रिया मतलब प्रियसी प्रिया तुम्हारे बाल गुस्से में कितने लंबे हो गये हैं बाल प्रिया तुम्हारी ये बालिया तुम पर कितने अच्छे लगती हैं बालिया प्रिया गुस्सा छोड़ दो तो तुमसे एक पर्सनल बात करनी है यहां भी तो बात कर सकते हैं, यहां पर सब देख रहे हैं, तो ऐसा कीजिए, आप जा कर खेट में मेरा इंतजार कीजिए, मैं थोड़ी दिर में आती हूँ तो आज सस्पेंस का दी एंड, यह दोनों छुप छुप कर क्या बातें कर रहे हैं यार, देखो किने कुछ भी देख रही हो, अब वो ललकी के लिए गाना भी गाने लगा, क्या, चुप रहा हूँ अरे बापरे, यह तो सुहागराद की पूरी तैयारी करके आई है, देखो, देखो, अब यहाँ भुका पाने वाला है, मैं तो कहता हूँ, निकल चलो, चुप रहा हूँ बैठिये, यह क्या है, कहीं, आपको काटाना चुप जाए इसलिए, अरे रुको रुको, ऐसी कोई बात नहीं है, बस तुमसे एक छोटी सी बात पूछनी थी, पूछना नहीं, समझना चाहिए, बताया न, प्यार क्या होता है, नहीं यह नहीं, अच्छा, तुम्हारे चुने से रड़की को अच्छा लगता है, तुम्हें भी अच्छा लग रहा है न, अच्छा लगेगा, तो क्या बता दूँगी, सहलाने से, क्या बता दूँगी, तो क्या करने से बताओगी, अभी बताती हो, उससे तो देखा भी नहीं जा रहा है, यह क्या कर रही हो, किस किस करो तो बता दूंगी हम लगता है अज का नहीं बनना ही पड़ेगा अज सोच क्या रहे हो अज भाई ने कमर पे हाथ रख जिया तो सम्झो काम हो गया मेरी दादाची का गाव में रुदबा था उनकी बात कोई नहीं डाल सकता था हर कोई अपने बेटे को पढ़ाता लिखाता है लेकिन मेरी दादाची ने अपने बेटों को कतल करना सिखाया वो चाहते थे उन्हें कुछ आए ना आए पर कतल करना आना चाहिए मेरी दादाची का एक दुश्मन था, नागराज दादाची के डर से मो भाग दया था लेकिन कुछ साल बात वो अचानद गाउं आया ता? भीग ना मत भाई चाचा भाई बेटा स्टुडेंट्स, ये कौन है आप जानते हो? आपके सामने मारेगे उस नागराज का बेटा है ये आप लोग सच बोलेंगे उसके बावजूद इसके पिताजी वापस नहीं आएंगे लेकिन अगर इसके पिताजी का कदल करने वाला आराम से बाहर खुंता रहेगा तो शाहिद बदले की भावना से ये क्रिमिनल बन जाए लेकिन उसे सजा मिलेगी तो इसे खुशी मिलेगी और कानून पर इसका भरोसा बना रहेगा ये अच्छी जिसकेगा दुनिया में दूसरों को खुशी देने से बढ़कर कोई और दूसरा अच्छा काम नहीं हो सकता सुनो एसपी तूने अगर मुझे छुआ तो तेरी वर्दी उदरवा के रास्ते पे खड़ा कर दूँगा तू मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता सर इसी ने उस आदमी को मारा वेरिगॉड तुम्हारा नाम क्या है बेटा प्रिश्णा प्रसाद तुम्हें अरेस्ट करने की बात पूरे शेहर को पता चलनी चाहिए जिले का एसपी शंकर दादाजी को गिरफता करने के लिए बहुत सालों से मौका ढूण रहा था और नागराज के कतल के बाद उसे ये मौका मिल गया गाउमालों के दिल से इतना खौफ मिटते देखकर दादाजी सहन नहीं कर पाए बाबुजी पिताजी उससे इसपी को मार के मेरे पास ले आना वो जिन्दा नहीं बचना चाहिए उस कृष्णा को भी बच चोड़ना उसे वादा करो बादा करो बादाजी वादाजी वादी वादी जाई जशोदा तान हां खर आयो तान हां खर आयो अअच्चाजी इंदे लिए जाजाजी जाजाजी उसे नहीं जाना तेश छोड़ कर जाने से क्या वो मेरे हाथों से बच जाएगा? उस लड़के के माँ बाप कोई भी नहीं है. उसकी हिफाज़त करने का वादा मैंने अपने भाई से किया हुआ है. उस बेचारे को छोड़ दो प्लीज. मैंने मरती समय अपने बाबूजी से वादा किया था कि मैं उसे हर हाल में मारूंगा. तुम चाहे जितनी भी कोशिश कर लो लेकिन उसे मेरे हाथों से नहीं बचा पाऊ. मेरी एक बास सुलो, मैं उसे डोडने बाताल तक बीचा सकता हूँ. लेकिन वो एक दिन खुद मेरे पास आएगा. मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ. कहीं पर वेचिपा दो, मैं उसे सरूर बारूँ. बेटा, तुझे और थोड़ी दिन वहार रहना है. जब तक शादी नहीं हो जाती, तुम यहां मताना. हलो? चाची, मैं बूल रहा हूँ. हाँ, बेटा, बोलो. चाचा जी, घर पर है क्या? वो तो भी बाहर है, बेटा. चाचा जी से बात करने का बहुत मन कर रहा है. तुझे पता है न, वो कितने गुस्से वाले हैं. बात कराओ न. ठीके, दे तीर, सुनिये जी, फोन. हलो? चाचा जी. ए, यह बता, तु है कहाँ? तु फोन भी नहीं उठाता? मैं एक प्रोजेक्ट में फस गया था. शादी से बड़ा हो गया है क्या तेरा प्रोजेक्ट? तुम्हारे हाथ मैं बाद कर, उस घरकी से तेरी शादी करवादूँगा, क्या समझाया? चाचा जी, मैं जानता हूँ, आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं. ए, ए, यह क्या प्यार बात की बात कर रहा है हैं? पता है मुझे, तुम मुझे मसका लगा रहा है, मैं तेरी कोई भी बात नहीं सुनूगा, और ये बात तुम्हें बिल्कुल भी नहीं सुनूगा, तुम्हें मेरी बात माननी ही होगी. ठीक है चाचा जी, आपकी खुशी से बढ़कर, मेरे लिए कुछ नहीं. ठैक्स चाचा जी, ठैक्स? किस बात के लिए ठैक्स? मेरी चितने चिंता आप करते हैं, उतनी मैं खुद की भी नहीं करता. आप मेरे भगवान हो, ठैक्स तो कहना ही चाहिए ना. इनकी पूरी दुनिया इस छोटे से गाउं में सिमट कर रहे गई है. इनकी जिन्दगी दुश्मनी निभानी में कटती जा रही है. यही इनकी प्रॉब्लम है. अपनी प्रॉब्लम को भूल गए तुम, जो दूसरों की प्रॉब्लम की बात कर रहे हो, यार. देखो, अगर हमारी प्रॉब्लम को जड़ से मिटाना है, तो इनकी प्रॉब्लम को खत्म करना होगा. इनकी प्रॉब्लम को तुम कैसे खत्म करोगे? अब इसके अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं है. हमें इनको समझाना ही पड़ेगा. उनसे बोलेगा तो जान से मार देंगे. हाँ, बिल्कुल हो सकता. डार्लिंग, मैं आ गया. हाथ पहला के आ गया, कुछ लाया तो होगा नहीं. ये कभी नहीं सुधरेगी. नमस्ते भाई साब, मैं आ गया. नमस्ते. आओ, आओ, शेराम आओ. इतने साल अमेरिका में रहने के बाद भी, तुम हमेशा ये याद रखते हो कि इंडिया में भी तुम्हारे अपने लोग रहते हैं. और सभी के लिए कुछ न कुछ लेगा रहते हैं. ये तो आपका बड़पन है. थैंक्यू भाई साब. भाई साब, आपके लिए गुड न्यूज है. आते ही वक्त, मैं ओबामा से मिल कर आया हूँ. आपके दुश्मन को पकड़ने के लिए फटाफट फटाफट पैसा खर्श किया हैं मैंने. अगर हम 25 लाख रुपे खर्श करें, तो उसे अभी इंडिया ला सकते हैं. मुझे बेवगू समझता है, तुने मेरा भरोसा तोड़ा है. ए, कोईता लेकर आओ, जान से मार दूगा इसे. रुक्या भीया, इन्हें मारने से कोई फाइदा नहीं होगा. मुझे बचा लो. इन्हें मार देंगे तो प्रिया का लेटर कोई पढ़ेगा. देखिए, आप इस पार इन्हें माफ कर दीजिए. हाँ, अगली बार गल्ती करेंगे, तो आप कुछ भी कर सकते हैं. प्रिया? लेटर लिखने वाला महान इंसान कौन है? यह यहाँ पर कैसे? तुम? दामाद जी. ससुर जी. ससुर जी? क्या तुम इसे जानते हो? इन्हे कौन नहीं जानता ससुर जी? यह अमेरिका के बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं. बड़ी-बड़ी रिसेर्च करते हैं. रिसेंटली, ब्लैक बेरी बनाया है. अच्छा पीस बनाया है. मस्त पीस है. लड़कियों के लिए. ब्लैक बेरी? हाँ भाई साब. सैमसंग, नोक्या की तरह. यह भी एक. स्मार्ट है. क्यों भाई? बाहर ब्लैक बेरी. और घर में एपल जूस. ना? ब्लैक ब्यूटी. साइटिस साब. ठीक है ना? पैचारा. यह भी? हमारे दुश्मन की होने वाली बीवी. दुश्मन की बीवी? और यह बताओ कौन है? मेडम का बेटा है क्या? नहीं, मेरा बेटा है. ब्लैक बेरी क्या है बता दू? अरे बस करो यार, मैं सब समझ गया. सब को बुला लो, अब यह प्रेम पत्र पढ़ेगा. प्रेम पत्र? इसमें जो कुछ लिखा है, उसे एस इटिस पढ़ना है. एस इटिस पढ़ना? डियर, प्रिया, मतलब प्रिय किये प्रियतमा, प्रिया, प्रिया. I am not the son-in-law of this house. मैं इस घर का दामाद नहीं हूँ. ऐस इटिस पढ़ने को कहा था, तो ऐस इटिस क्यों पढ़ा? आपका बेटा हूँ, मैं इस घर का हिस्सा हूँ. आगे पढ़ो. योर सनिल्ला, इनकोमा. आपका दामाद इस वक्त कोमा में है. दामाद जी कोमा में? As it is घबराई ये मत कोमा का मतलब वो याला कोमा नहीं कोमा जैसे फूल स्टॉप होता है न वैसे ही कोमा ये दमात जी कोमा सासू मा कोमा जीजा जी कोमा हम सब कॉमा की तरह मिल कर रहें तो हमारी जिन्दगी कितनी हसीन होगी तो हम सब की खुशाली के लिए हम सब घरवालों को एक साथ रहना चाहिए कौमा समझ में आ गया ना आदा वर्ज़र आदा वर्ज़र ये सब कैसे लिखती है बहुत प्यार करते थे दामा जी प्यार में सब कुछ चलता है बताओगे तुम्हारी प्यार के लिए मैं क्या करूँ देखो मेरी शादी होने वाली है शादी को गोवा में शिफ्ट करा दो बाकि मैं समभाल लोगा लेकिन मुझे लगता नहीं कि यहां पर तुम्हारी बात कोई मानेगा भी वो मेरी बात जरूर मान जाएंगे आज ही यह शादी गोवा शिफ्ट करवाता हूँ I love you यार Thank you भाई क्या गाहा शादी गोवा में करवाएं हाँ भाई सब इसे ही destination marriage कहते हैं destination marriage मतलब अब आप लोग तो ठेरे गाओं वाले मैं अच्छी तरह से समझाता हूँ destination marriage का मतलब शहर से पैसे ले जाकर किसी अच्छी सी जगे पर रहना अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर नाचना गाना बजाना और शादी करने के बाद हसी खुशी वापस आ जाना ये है destination marriage शादी वहाँ कैसे हो सकती है कार्ट भी बच चुके हैं अब तो शादी यहीं होगी अच्छानक गोवा में शादी कराने की बात तुम्हारे दिमाग में कैसे आई अब इने क्या बताऊं अरे भाई साइंटिस्ट आपने destination marriage के बारे में बता दिया पर उसकी वज़य नहीं बताए आपने जो मुझे समझाया था यही आप इन लोगों को समझाये न ये भी तुम्ही बता दो ससुर जी आपने अपने दुश्मन को यहां तक लाने के लिए उसकी होने वाली बीवी को पकड़ के रखा है पर वो यहां आया क्या नहीं आया क्यों? क्योंकि वो यहां आकर मरना नहीं चाता लेकिन अगर शादी गोवा में होगी तो सूचेगा ओहो ये लोग शादी के लिए आये हैं इसलिए इनके पास हत्यार नहीं होंगे और अपने साथ गुंडों को भी नहीं लाये होंगे तो वो आराम से लड़की को छुड़ा सकता है तब उसे आसानी से हम मार सकते हैं दामाद जी की बात में दम है सब लोग गोवा जाने की तयारी करो अभी तयारी करता हूँ भाई साथ सुनो रगू हमारा अदमी शंकर अभी गोदाम के पास होगा उसे यहाने के लिए कहो मुझे तुम पर तरस आता है मैं बचपन में ही विदेश चला गया था तभी से तुम लोग मेरे वापस आने का इंतिजार कर रहे हो इतना इंतिजार तो फैमली भी नहीं करती सच बताओ, इतना प्यार करते हो आज मेरे पिताजी की आत्मा को जरूर शंती मिल जाएगी मैं तेरे टुक्डए टुक्डए करके भेट दूथँगा ये एक है, शंती की बात करते हो, मार्काट की बात करते हो दोनों एक साथ कैसे हो सकते हैं आई मैं उसे सिन्ना ने ठोड़ूगा भाई साम नाम क्रिष्णा है और कोई मुझे छू भी नहीं सकता क्या भाई हम इसे मार नहीं सकता है यह हमें मारने के लिए कि आया है बागो भागो भागो ने तरह नहीं छोड़ाईगा अधि टूड़ जोड़ूगा कर्मा कालीपोई नहीं भाई ये मॉबाइल ले लो पर मुझे छोड़ दो और कुछ है मेरे पास इसके सिवार कुछ नहीं है पर भाई एक आइडिया है इसे डायल करके छूपे वो गुंडों को बाहर निकाल सकते हैं तो इसे फोल लगाता हूं अब इससे फोन लगाता हूँ अब चाहो तो देख लो तूने देख लिया न और कौन-कौन बाकी है और भाई बाकी है पर लगाना तो फड़ेगा निन निन चंपी नहीं रातम तो ने रास्ता चाहिना बोले लो भाई लिंटों बहुत देख लगता है यह लो भाई यह सब रख लो और मुझे जाने दो तुम्हारे काम कर दिया अब मैं चलता हूँ मार मार के कमर तोड़ दियो उसने टेंशन मतला भाई फोन है भाई बैटरी फूल चार्ज है बात कर लो चीट तुम्हारे इस फोन समें फोन नहीं कर सकता क्या भाई एक ही तो फोन बचा था उसे भी तोड़ दिया पोन नहीं लग रहर से लगा अब छोड़िये भी आप तो जानते है वो कितना बड़ा शराबी है उसे ढूड़ने जाएंगे तो फ्लाइट मिस हो जाएगी अब चलिए भी करो करो बहुआ छोटू बार बार पुछ रहे कि डैडी का है डैडी का है डैडी को ढोन रहा है पर उसके डैडी तो यहां है वो छोटू मेरे विना रह नहीं पाता मैं अभी उसे लिह कराता हूँ आप लोग किए बाहर सब तुम्हारा वेट कर रहे हैं, चलो जल्दी नहीं, तब ही जाओंगा जब डैडी जाएंगे अगर डैडी यहाँ पर आए और हम सब लोग उन्हें नहीं मिले तो पता है, तुम्हारे डैडी सीधे गुवा आने वाले हैं तुम्हारे डैडी से मिलवाने के लिए तो सब को गुवा लिकर जा रहा हूँ इन्हें देखकर डैडी सप्राइज और डैडी को देखकर ये सप्राइज कैसा रहेगा? बेकार ससुर जी, क्यों? अगर डैडी नहीं जाएंगे तो क्या तुम भी नहीं जाओगे? पर ससुर जी, डैडी चलेंगे डैडी आ रहे हैं ना? तो चलो, फिर हम चलते हैं डैडी गुवा में मिलेंगे ना? जरूर आएंगे बेटा, चला जा क्या मुसीबत है यारो, लेलो, लेलो, जिन्दगी का हर मजा देख लो, ये जिन्दगी है कितनी हसीन यारो, नफरतों को छोड़ो, नफरते हैं बेवचा बेवकूफ, चल, क्या बक्वास कर रहा है? हुसन है, शबाब है, जवानी की शराब है ये जिन्दगी है जिन्दगी में मस्ती करेंगे, घूमेंगे, भिरेंगे, मौच करेंगे, और अब मंदिर जाने की बात करे हो, ऐसे कैसी चलेगा? शादी से पहले मंदिर तो जाना चाहिए ना? मुझे नहीं जाना है, आप लोग जाहिए मंदिर. ए सुनो पलवी. रुकिये, रुकिये, भाई साब, ये लड़की सही कह रही है, हम बदले या ना बदले, लेकिन हमारे रहन सान और कपड़ों में बदलाव आना ही चाहिए. पता वैसा ही हो रहा है, ग्यारा बजे तक तो सब सूती रहते हैं, फिर नहा धूगे तयार होने में शाम हो जाती है. आज के दिन भी कहीं गोमने चाहेंगे, आज क्या करेंगे, हम खाने के लिए कहां जाएंगे, अच्छा तुम्हें क्या पसंद है, बताओ, वह, तुम्हें क्या हुआ? इतने सालों से आपके साथ हूँ, हमेशा आपके मुझसे ये सुना, ये करो वो करो, लेकिन आज, पहली बार सुन रहे हूँ, कि बताओ, तुम्हें क्या पसंद है? ये क्या? ये कैसी हरकते कर रही हो? मैंने सुचा था तुम्हारे साथ बैठ कर इत्मनान से बाते करूँगा, और तुम लाइट बन कर रही हो? अपने पहले तो कभी इस तरह की बात नहीं की, आते ही लाइट बन करने के लिए कहते हैं. ये क्या जी? लड़कियों के साथ क्यों शर्माये हो? मैं नौ महिने बाद तुम से मिल रहा हूँ, कहां से शुरू करूँ कुछ समझ मेंने यार आए. ये उठालो लुट्फ जिन्दगी के सारे यारो लेलो लेलो जिन्दगी का हर मसा. देखलो ये जिन्दगी है कितनी हसीन, यारो नफर दोखो छोडो नफर देह बेवजा. अपने दुश्मनों को खुश देखकर बहुत खुशी हो रही है ना? यार, इन्हे खुश देखकर बहुत अच्छा लग रहा है. मेरे भाई, याद रखो तुम इस समय इंडिया में हो, इसलिए युवेसे वालों की तरह मत सोचो. इन्हें यहां लाके मौज मस्ती कराने से हमारा काम नहीं बनेगा. इसकी चिंता तू मत कर. अब मैं इनका देशी इलाज शुरू करूँगा. देशी इलाज? क्यों ससर जी, बहुत मज़ा आ रहा है ना? ए दामाज जी, बच्मन में गाउं के कुवे में तरता था. आज गोवा के समंदर में. शायद अब गोवा आने का मकसद भूल गए हैं सचुर जी. वो कैसे भूल सकता हूं? दुश्मन को कभी नहीं भूल सकता. आपका दुश्मन अभी भी यहीं है. ए दामाज जी, ये क्या कहे रहे हो? तो और क्या कहूं मैं? उससे बदला लेने के लिए हम इतनी दूर, यहां तक आ गए. और आपको तो इंजोईमेंट से फुरसत ही नहीं? ये खुश्यों में खलल डालेगा. भाईस आपको घुसा आना शुरू हो गया. अब ये मत कहना कि आपने अपने दुश्मन को माफ कर दिया है. चलो, जल्दी से निकल चलो, नहीं तो मार खानी पड़ेगी. हाँ, चल, चल. हम इंजुआए करते हैं. अब पानी में खिलना, बंद कर दीजिए. नाना जी, सच बोलना गलत बात है क्या नाना जी? हेई, सच बोलना बुरी बात है मैंने कहा था ना, फिर नाना जी से क्यों पूछ रहे हो? सच बोलने में कोई बुराई नहीं है दामाची. बुराई नहीं है, तो 20 साल पहले एक बच्चे के सच बोलने पर आपके पिदाजी क्यों मर गए? और अगर बुराई नहीं है तो सच बोलने वाले उस बच्चे को मारने के लिए आप लोग इतने सालों से क्यों ढूब रहे हैं? पिर इससे सच बोलना क्यों सिखा रहे हो एए आ इंदा अगर कभी सच बोलाना तो मैं तुझे मार दूँगा चलो बड़ा आया सच बोलने बाला पता नहीं ये दामाजी को क्या हो गया है अब तु कम कर रहा है न कोने कोने ही लोग हम लोग कहां आगे भाई कुछ समझ में होना नहीं कहां पहुंच गए भाई ये कौन सी जगह है रे सासूर का गाउं है हाँ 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 पुझे खाने वे हम लोग कहां पर है मुझे क्या पता ज़्वार पन कर रहा है बहुत बद्बू आरे ला है हलो सुनिया माजी मैं और आपका कृष्णा बचपन के दोस्त हैं वो घर पर आ गया है क्या हो तो बात कराये नहीं बेटा वो गोवा गया है गोवा में कहां गया है पता नहीं बेटा इतना पता है गोवा में किसी की शादी वो इंडिया आ चुका है भाई वो आपके घर वालों के साथ गोवा चला गया है और हमें रोकने के लिए उसने ट्रेंड में बंद कर दिया उसे पकड़ने के लिए हम लोगों को भी गोवा जाना पड़ेगा हम सब कोवा जाएंगे क्या भाई पहले खुदी कहते हूं कि दुश्मनी भूल जानी चाहिए फिर खुदी उन्हें दुश्मनी याद दिलाते हो दूद को दही बनाने से तो चाच मिलेगा ये सब बाते मेरे समझ में नहीं आती मैं तो बस इतना जानता हूं कि ये दुश् का गलाग हूटते आ रहे हैं और हम इन्हें इस बात का एहसास करवाएंगे ये तब होगा ना जब कोई आएगा ये लो भाई पैसे हैं एक मिलने हैं हे लकी बेगर क्या बात है तुम्हारे जिसा दर्यादिल कोई नहीं होगा तुम्तु फादर टरी सा हो थैंक्यू क्या रहे हैं अरे वा भाई आप तो रियल हीरो हैं वा सन अफ सुनामी टाइटानिक हीरो लग रहे हो या वो तो उसे छोड़के भागिया यार अरे ऐसे कैसे चला जाएगा मुझे जिस नकली दुश्मन की तलाश थी वो यही है वाँ बेबी ओ बेबी ओ बेबी ओ बेबी ओ बेबी यह हो देख लेकिन क्या वो हमारी बात मानेगा बिल्कुल नहीं मानेगा पर हम मनवाएंगे कैसे मनवाएंगे फेस्बुक हाई सुपरमान यू दिद माइंड ब्लोइंग एडवेंचर माइडियर फेस्बुक पर तुम्हारी पोस्ट देखकर मैं बिलकुल पागल सी हो गई हूँ तुम्हारा तो जवाब नहीं तुम जैस्मेंट से चाट करते हो मीरा से चाट करते हो एक बार मुझसे भी चैट करो क्योंकि मुझे तुमसे रोमांटिक बातें करनी है हाई स्वीटी वेर अरे यह तु वही पागल है वाउ यह सपना है यह सच है पिंच में पिंच में यह तो सच है तुम फेस्बुक से बाहर निकल कर मेरे सामने आ गए हो मुझे तो यकीन नहीं हो रहा बता नहीं सकती मैं कितनी खुश हूँ मेरे बहुत सारे फॉल्वर्स हैं लेकिन मैं ना मैं ना तुम्हे ही फॉल्व करती हूँ मैं रिक्वेस्ट भेजूँगी तुम एक्सेप्ट करेंगा जब मेरे फॉल्वर्स तुम क्या कह रहे हैं लोग? दे हैव हैपिली एक्सेप्टेड यू यह क्या? यह बुढ़ा उसका लवर हो ही नहीं सकता अब हम दोनों लवर्स हैं लवर्स हैं? अब सही वक्त आ गया है यहां पर आने के बाद पता चला कि लाइफ क्या होती है भाई साथ, आपको जिस मकसद से गोवा लेकर आया था वो पूरा हो गया वो रहा हमारा दुश्मन देखिए सब हमें देख रहे हैं क्या यही हमारा दुश्मन है? इसकी हाइट तो बहुत कम है दुश्मनी की वज़े से आपको छोटा लग रहा है आपके आगे उसकी ओकात ही क्या है इसलिए आपको बहुना दिख रहा है आग में घी अच्छा डालता है उसके बाप की उमर का लग रहा है अरे यह क्या कह रहे आप? बुढ़ा नहीं है वो वो यंग है बुढ़े का गेटप बनाया है ताकि उसे कोई पहचादन पाहे ताकि उसे कोई पहत्चान पाहे यह उसका लोगिक है तुम जाओ खोके पाइवल को जाओ जाओ बट आपके नट फरगेट यू इसे लोग इसे मारने के लिए आरहार ऑई जाओ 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 बेबकुफ नहीं पकड़ा ना जाए कहा आंगे हाग क्यों ससर जी आपको दुश्मन मिल गया आपने उसे खतब कर दिया ना नहीं दामाजी वो भाग गया इतने सारे लोग थे फिर भी कैसे भाग गया हमारी फोटो निकाल कर भाग गया बिली आंख बंद करके सोचती है उसे कोई नहीं देख रहा इसका क्या मितलब साइन्स यहाँ पर आने के बाद आप और आपका पूरा परिवार आलसी हो गया है मुश्किल से एक चांस मिला था वो भी आज से निकल गया जाहिए एश कीजिए अब वो कभी नहीं मिलेगा वो सरूर मिलेगा कैसे यो कि उसके चाचा चाची उसे ढूनने जो आए है अरे बापनी यह कहां से आगे एक्सक्यूज मी यहाँ पर डेस्टिनेशन मेरिज कहां पर अरे सुनिये राओ साहब कैसे हैं आप और आपका लड़का कैसा है बचपन में उससे छोटी से गलती हो गई आप अभी तक उस बात को दिल से लगा कर बैठें सुनिये जी आपका भी परिवार है आपको उस पर जरा सी भी दया नहीं आती आप मुझे नहीं समझ पाई हैं अरे वो बात तुम्हें कब-कब भूल चुका हूँ हाँ भाई ये लोग बदल गए हैं इनके कपड़े देकर पता नहीं चलता आपको हम लोग यहां पर अपनी बेटी की शादी के लिए आएं लड़का भी साथ है ये हैं दामाजी दामाजी ये हमारे बहुत करीबी है करा वित दामाजी हाँ हमारा नाम अजय है नहीं है क्या बोल रहा है आरे लगे दो आपको पर अपको लगोजी ये क्या कह रहे बटा इसे चटा प्यार हाँ अबटार जी अचाना के इंगलिश में क्यों बात करने लगे अवे तो जानता नहीं वो गुसे में अच्छे इंगलिश बोलते हैं अरे बटार तुम तो वो मादा आपको अपनी शादी के बारे में सारी बात इंगलिश में बदाएंगे बद्री जी सासुर जी इनके रहने का बंदो बस्त करो अच्छा ठीक है चलिए ये सब क्या है बेटा चाची जी आप जिंदा मत कीजिए चाचा जी बस एक कुशिश करना चाहता हूँ मैं जानता हूँ तुम कोई गलत काम नहीं कर रहे हो वक्त सब कुछ बदल देता है ये बात उन्हें भी समझ में आईगी अब तुम इंडिया छोड़कर नहीं जाओगे वादा करो मुझसे सुनो गोवा के कोने कोने में जाके उसे ठूंडो पकड़ लो उसे बचके जाने न पाए जहां भी दिखे उसे वहीं के वहीं खत्म कर दो जाओ जल्दी जाओ ये शादी के पाटी है ये दारो के पाटी है कैसे लोग हैं ये शादी के नाम पर पैग पर पैग चड़ाई जा रहे हैं और वो सेल्फी वाला मिस्यू मिस्यू बोल के किस पर किस बेचता जा रहा है ये देखो इसका कुछ करो क्रिशन इसने मुझे परिशान कर रखा है कृष्णा तुम उसके लिए परिशान मत हो मैं अभी यहाँ पर ऐसा हंगामा करूँगा कि वो सब लोग टेंशन में आ जाएंगे फाइनल गेम स्टार्ट्स ना पार्टी में अच्छा खाना मिलेगा सोचकर आज खाना ही नहीं खाया तेरी इतनी हिम्मद मेरे ससूर जी के साथ बैठ कर शराब पीता है और साथ में स्नेक्स भी खाता है आज मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं क्या हुआ दामा जी तुम ऐसे चिल्ला क्यों रहे हो यह हमारा दुश्मन है यह बातों को इधर से उधर गुमा क्यों रहा है असली दुश्मन तो यही है तो ड्रामा क्यों कर रहा है दामा जी यह कुरसी तो खाली है ना कुरसी पर तो कोई नहीं बैठा है खाली कुरसी है तो यहां.. को फतंपी बाचेगा! तुम यहां बैच्वाग, शर्राप पी रहे हो भाप्रे? ह nessa तो तो मुझो हो मैं तुम्हारा ससुर हूँ ससुर हो नो में तुरी ससुरे, मुझवाले! दुश्मन भी शर्राप पी रहे लोना बद्गर में? क्या भाई तमने यहां पर भी नाटक शुरू कर दिया? तो दुष्मन यहां तक पहुंच गया? यह भाई यह कनफर्म जिन्दान ही जोड़ूंगा अगर कोई थ्वाल तुबात किना तो तेरा टेट बदूबादूंगा तमची वो रहा मेरा दुष्मन यह तो मेरा दुष्मन नहीं है यह क्या कह रहा है ससुरूजी अभी तो आपने कहा था कि यह हमारा दुष्मन है दूर से देखने पर तो यह वही लग रहा था पर यह वो है नहीं अपना चहरा दिखा यह तो वो नहीं है ससुरूजी आपको भी मेरी तरह सब के चहरे में अपना दुष्मन दिखने लगाए मेरा भाई महत्ति आल्कphone कमे यह अब केолн में यह भाई कीयाया नहीं है रिवेच श्रीय है क्या म conventionally? भाई को मार है और यह फो बदला नहीं लेगा मैंने उसके भाई को मार वह सेलफी आद करो यह स्मद्सनि पर हाथ रखा ता नहीं अट के मत्सज़ करो उसके लिए रिवेंज ले रहे हैं तब तो बात समझ में आती है अब बता कोई ये सब चीजें सूशल मेडिया पर देखकर परदाश करेगा अब अगर तू थोड़ी दिर भी यहां रुका ना तो सल्फी लेना भूल जाएगा इतनी हमार पड़ेगी बस अच्छी तरह से समझ गया ने चलता हूं आइने में मुझे दुश्मन जैसा क्यों दिख रहा है लगता है चड़ गई है ओफ़ो कुछ समझ में नहीं आ रहा है तेहन से देखना परेगा रहा है बाल पाल में अबरी तरह से थेखने में एफ़ो कि उचल से ही अँ़ कि रहाइड़ आ़ में उप्टियों हुआ अइस अजलिक जी अज आफ जी पता नहीं क्या हो गया है जिसे भी देखता हूं मुझे उसमे अपना दुश्मन नजर आता है मेरे साथ भी बिल्गुल ऐसा ही हो रहा दमाजी मुझे हमारी प्रॉब्लम समझ में आ गई ये ससूर जी हमारे दिल और दिमाग पर और जहन में जो बतली का भूद खुसा हुआ है उसे निकलना होगा अगर हम उसके बारे में इसी तरह से सूचते रहेंगे तो हम पागल हो जाएंगे इसका कोई लाज नहीं है कि अदमाजी है ना ससूर जी वो क्या है हम सब की मौत क्या आप मरना चाहते हैं तो फिर हमें दिल से नफरत को निकाला होगा ये तुमने ठीक हाँ सबसे पहले अपने दिल पर हाथ रख लीजी उसके बाद आखें बंद कीजी हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है हो गया अब आँखें खोईए अब आईने में मुझे अपना ही चेहरा दिखाई दे रहा है है ना तुम आदमी नहीं फरिश्टे हो बिल्कुल ठीक कहा आपने इतने दिनों से मैं भी तो आप से यही कहने की कोशिच कर रहा था इसी पल से मैं अपनी दुश्मनी भूई राता हूं मैं भी तो यही चाहता हूं अब मुझे वो दिखाई देगा तो मैं उसे मारूंगा नहीं बल्कि अब अगर वो मुझे दिखाई दिया तो सीधे उसकी करदन काव तो यह तो फिर से उसी पट्री पर आगए पूरी महनत बेकार गई मैं हो प्रिया अच्छा तुम हो आज तक तो मैं समझ नहीं पाई कि आप अच्छे इंसान हो यह बुरे इंसान हो अच्छा लेकिन आज अपने पिताजी को देखकर मुझे बड़ी खुशी हो रही है मैं बहुत पिस्मत वाली हूँ जो आप मिले अच्छा यह क्या समझ गए तुम्हें क्या हो तुम्हारी इतनी हिम्मत बढ़ गई के मेरे साम नहीं यह सब कर रहे हो पहले वहाँ देखो अब यहां संगीत शुरू होगा भाई भाई की बेटी से क्रिष्णा की शादी हो रही है एई चल्दे चलो तुमसरा पकड़ना इसे ही पकड़ती हो क्या हो रहा है यह सोचा था मेरी बेटी की शादी आपके बेटे के साथ हो गई लेकिन उसके शादी तो किसी और के साथ हो रही है आप चिंता मत किजिए, मेरा बेटा संभाल लेगा छोटू, क्या हुआ तुम्हें? अंकल, मुझे मेरे डैडी चाहिए अंकल मेरे डैडी मेरे लिए परिशान हो रहे होंगे अंकल पिछली बार भी आपने कहा था के डैडी आएंगे इस गेम को बंद कर दीजिए अंकल ठीक है, बंद कर दूँगा तो मेरे डैडी आ रहे है ना? वो आ रहे है बेटा थैंक्यू अंकल मैरे डैडी इस कोमेंग मैरे डैडी आने वाले हैं क्या हुआ छोटू? मेरे डैडी आ रहे है नाना जी, मेरे डैडी आ रहे है असली डैडी? अंकल गेम खेल रहे थे, अब गेम खतम हो गया, इसलिए मेरे डैडी आ रहे है कैसा गेम? आप नहीं जानते न, मैं दिखाता हूँ ये है मेरे डैडी, और ये मम्मी, और ये गेम अंकल डैडी का नाम क्या है? अजे कुमार और कीम डैडी का नाम क्या है? क्रिश्ना प्रेशाद ठोड़ूंगा नहीं, चलो निकलो यहां से काट के टुकले टुकले कर दो इसके सुनो बेटा, ये आदमी हमारा दामाद नहीं है ये वही है जिसकी वज़े से पिता जी की मौत हुई है क्रिश्ना प्रसाद ए भगवान, ये क्या होने जा रहा है यहां पर? इन लोगों की सोच बदलना इतना आसान नहीं है मेरी बात मालो, तुम ये देश छुड़ दो कहां जाओ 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 जी? कितने सालों से आप मेरी हिफाज़त के लिए परिशान है कब तक भागेंगे? आज नहीं हो पाया, तो कभी नहीं होगा ससुर जी, पहले मेरी बात सुरू पेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे ससुरू बोलेगी बचपन में मेरे हाथों से बच गया था और आज तु मेरी बेटी से शादी करने के लिए आ गया दश्मनी खत्म करने की बातें करके सब को बेवकूब बना रहा था तु ने क्या सोचा था देश शोड़कर चला जाएगा तो हम दश्मनी भोल जाएगे नानाजी से कही है ना वो इन्हें ना मारे अंकल बहुत अच्छे इंसान है कम से कम इस बच्चे के खाते रह सही सच पता ना यह सब तुमने क्यों किया पिटा आए बद्वान आए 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 इतने सालों से जिसे मारने के लिए भाटक रहे थे वह वो आज हमारे सामने है इसे मारकर अपना बदला लेना है छोटे काट डालो से यह क्या हो गया है तुम्हें? घर में दामाद बनकर घुसाया हमाची की जान भी इसी ने लिए है यह जान लेने वालों में से नहीं है छोटे जान देने वालों में से है दुश्मन को मारने के चक्कर में मैंने खुद अपने ही हाथों से दामाद को मार दिया होता दैडी! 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 जब मैं और मेरे आदमी इसे मारने के लिए ढूंड रहे थे तब ही दामाद जी मेरे सामने आ गए तुम? मैं आपका दामाद हूँ दामाद हो? जानते हैं मुझे मौत के मुझे किस ने बचाया था? जिसे आप मारना चाहते हैं कृष्णा परसाथ ने मेरे कॉमा से बाहर आने के बाद वो मुझसे मिलने आया था ये तो जानता हूँ कि वो गाउं की जमिदार है लेकिन दुष्णी के बारे में नहीं जानता और दुष्णी कैसे खत्मोगे ये भी नहीं जानता अगर हर आदमी यही सूचता रहेगा तो दुनिया से कभी नफरत खत्म नहीं हो पाईगी हमें इस सूच को ही बदलना होगा अगर तुम्हारी इजासत हो तो मैं उनका दमाद बन कर जाना चाता हूँ मुझे पूरा यकीन है मैं इस दुश्मनी को मिटा सकता हूँ कहां गया तुम्हारा यकीन ये लोग कभी नहीं बदलेंगे क्या गा था आपने कि मैं इस छोटे से बच्चे के लिए सच बोलूँ आज से 17 साल पहले मैंने एक सच बोला था तब मैं भी एक बच्चा था अंटी इतने सालों में आप लोगों ने किया ही क्या है सिर्फ दुश्मन ही तो निभाई है तब से मेरे परिवार के लोग परिशान रहते हैं कि कहीं मुझे कुछ हो न जाए कोई फाइदा ने इन सब लोगों के होने के बाद भी अनाथो की तरह रहना पड़ा मुझे मैं चाहता था कि इसे मेरी तरह ना जीना पड़े माबाप नाना नानी सब के साथ जैन से जीए इस पर दहशत का सायना हूँ इसे जिंदगी में कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए बुराईयों से बचा कर एक अच्छा इंसान बनाना चाहता था इसे शायद मैं गलत सोच रहा था जब देखो सब दुश्मनी की बात करते रहते हैं और मैं आप लोगों का सबसे बड़ा दुश्मन हूँ हाँ मैं दुश्मन हूँ आपने बिल्कुल सही कहा था चाचा जी इंडिया सपनों में ही खुबसूरत लगता है हकीकत उससे उलट है अब मैं आपकी हर बात मानूँगा चाचा जी आप जो कहेंगे करूँगा सच में मैं वापस चला जाऊँगा पर एक बार अपना घर देखना चाहता हूँ मोझा पर यापना जेख मोझा ठुका जीचा जीचा विल backing जीचा जीचा जीचा, ओकिते है झाप खड़े एक जीचा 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 का भिल तेखना सव्धतह प्रोदू का जीचा अजैने दो झाल दूसरों को खुशे देने के लिए अपनी खुशे के परवा नहीं करनी चाहिए